C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा पाँच की पाठ्यपुस्तक हमारे Aas Paas का सत्रहवां पाठ Faand li deewar, पृष्ठ संख्या एक सौ चौवन। ये है इंडियन एक्सप्रेस 2007 में छपी एक रिपोर्ट, चमकते सितारे। अफसाना मंसूरी हैं तो सिर्फ तेरह वर्ष की, पर वो अभी से दीवार फांद चुकी हैं। वह दीवार जो उसकी झुग्गी और बास्केटबॉल कोर्ट के बीच है, समाज द्वारा खड़ी की गई दीवार। उस लड़की के सामने जो अपने परिवार को चलाने के लिए बर्तन मांजती है। लिंग भेद की दीवार भी जो उसकी माँ ने उसके सामने खड़ी की थी। आज अफसाना खुद एक बुलंद मजबूत दीवार हैं, मुंबई की नागपाड़ा बास्केटबॉल एसोसिएशन की। आज वह प्रेरणा है पाँच अन्य लड़कियों के लिए जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी को छोड़कर पहुँची हैं बास्केटबॉल कोर्ट में। आज अफसाना एक सितारा हैं, एक उभरती team का। इस team ने मुंबई के कई क्लबों की टीमों को अचरज में डाल दिया है। सिर्फ अपनी हिम्मत और थोड़ी सी मदद के सहारे यह team पहुँची जिला स्तर टूर्नामेंट के सेमीफाइनल में। ये थी इंडियन एक्सप्रेस 2007 की एक रिपोर्ट। एक मुलाकात। हमने अफसाना और उसकी नागपाड़ा बास्केटबॉल team के बारे में अखबार में पढ़ा। तब सोचा कि क्यों ना हम इस team की लड़कियों से मिलें और तुम सभी से इनकी पहचान कराएँ। हम मुंबई के Chhatrapati Shivaji terminal railway station पर उतरकर चल पड़े नागपाड़ा की तरफ। स्टेशन से पैदल चलो तो नागपाड़ा लगभग 20 मिनट की दूरी पर है। हमने वहाँ अफसाना और नागपाड़ा बास्केटबॉल एसोसिएशन की लड़कियों से बातें की। तुम भी सुनो, उनसे हुई हमारी एक मुलाकात। पृष्ठ 155। मिलो इस अनोखी team से, अफसाना, जरीन, खुशनूर, आफरीन से। ये लड़कियाँ पहले तो ज़रा चुपचाप थीं, जब शुरू हुई तो बस। जरीन ने शुरुआत की। मेरा घर हमारे इस ग्राउंड के बिल्कुल सामने है। मेरा भाई भी यहाँ खेलता है। मैं अपनी बालकनी में खड़े खड़े लड़कों का खेल देखती रहती। तब मैं सातवीं में पढ़ती थी। जब लड़कों का मैच होता तो बहुत सारे लोग देखने आते। जीतने वाली team को बहुत सराहा जाता। खिलाड़ियों को सभी चीयर्स करते और उनकी हिम्मत बढ़ाते।
यह सब देखकर मुझे लगता क्यों ना मैं भी खेलूं। क्या मुझे भी अपना हुनर सबके सामने दिखाने का मौका मिलेगा? तब मैंने हमारे कोच को कुछ डरते हुए पूछा। वे मेरे पापा के अच्छे दोस्त भी हैं। उन्होंने कहा, क्यों नहीं? अगर तुम कुछ और लड़कियों को साथ में ले आओ तो हम तुम्हें भी सिखाएँगे। फिर तुम्हारी भी team बनेगी। पता करो, क्या तुम्हारे घर के Aas Paas भी कोई खेलने की जगह है? वहाँ कौन-कौन से खेल खेले जाते हैं? कौन-कौन खेलता है? क्या वहाँ तुम्हारी उम्र के बच्चों को भी खेलने का मौका मिलता है? वहाँ खेल के अलावा और क्या-क्या होता है? पृष्ठ एक सौ छप्पन। खुशनूर बोली, शुरू में मम्मी पापा ने मुझे मना कर दिया। जब मैंने थोड़ी जिद की तो वे मान गए। अफसाना ने कहा, मेरी अम्मी बिल्डिंग के घरों में काम करती हैं और हम बच्चों को स्कूल भेजती हैं। मैं भी उनकी मदद करती हूँ। मेरी इस बात को सुनकर अम्मी गुस्सा हो गई और कहने लगी, लड़कियाँ थोड़े ही बास्केटबॉल खेलती हैं। काम करो, स्कूल जाओ, ठीक से पढ़ो, ग्राउंड पर खेलने की कोई ज़रूरत नहीं है। मेरी सहेलियों ने मनाया और कोच सर ने समझाया तो अम्मी मान गईं। आफरीन बोली, हाँ, हम लड़कियाँ हैं, इसलिए हमें मना किया जाता है। मेरी दादी बहुत गुस्सा करती हैं, लेकिन हम तीनों बहनें फिर भी यहाँ खेलने आती हैं। दादी आज भी हमें डांटती हैं, हमारे कोच सर को भी। दादी का कहना है, खेलने के लिए ठीक सामान चाहिए, ताकत के लिए दूध पीना पड़ेगा, इतने पैसे कहाँ से आएँगे? मगर डैडी हमारी बात समझते हैं, खेलने के पैतरे भी सिखाते हैं। मेरे डैडी भी अपने बचपन में इसी ग्राउंड में खेला करते थे। उनके पास न खेलने के जूते थे, ना कोई ख़ास कपड़े। वे प्लास्टिक की बॉल से प्रैक्टिस करते थे। डैडी बताते हैं कि जब बच्चू खान ने उन्हें देखा तो सोचा, यह लड़का कितना अच्छा खेलता है, इसे ठीक से सीखना चाहिए। उन्होंने मेरे डैडी को खेल के कपड़े और जूते दिए। मेरे डैडी बहुत अच्छे खिलाड़ी बन सकते थे, पर घर की ज़िम्मेदारी के कारण उन्हें यह सब छोड़कर काम पर जाना पड़ा। इसलिए वे चाहते हैं कि हम बच्चे खेलें, अच्छे खिलाड़ी बनें।
बताओ, क्या तुम्हारे घर में किसी ने तुम्हें कुछ खेल खेलने से रोका है? कौन कौन से खेल? किसने रोका? क्यों? फिर तुमने क्या किया? क्या किसी ने तुम्हारी मदद की? खेलने के लिए प्रोत्साहित किया? पृष्ठ एक सौ सत्तावन। हमने कहा, अपनी team के बारे में बताओ। एक लड़की बोली, शुरुआत में हमें थोड़ा अजीब लगता था। यहाँ पर लड़कियों की यह पहली team है ना? जब हम यहाँ प्रैक्टिस करते थे तो कुछ लोग देखने आते। उन्हें लगता लड़कियाँ कैसे बास्केटबॉल खेल रही हैं। मगर अब कोई इतने अचरज से नहीं देखता। अब सब मानने लगे हैं कि हम भी अच्छा खेल सकती हैं। अफसाना बोली, जब हमने खेलना शुरू किया तब मैं ग्यारह साल की थी। तब हमें मैच के लिए किसी और जगह जाना भी मना था। अब दो साल बीत गए, अब हम और जगह भी मैच खेलने जाते हैं। मगर यह हुआ हमारी मेहनत से और कोच सर के सिखाने से। दूसरी लड़की बोली, हाँ, बहुत मेहनत करते हैं हम। हमारे सर बहुत सख्त हैं। हमें साथ मिलकर पहले दौड़ लगाते हैं, फिर कसरत करते हैं। सर हमें अच्छा खेलना सिखाते हैं। बॉल को कैसे अपने पास टिकाए रखना है, दूसरी team के खिलाड़ियों को छकाना है, बास्केटबॉल में बॉल कैसे डालना है, एक दूसरे को बॉल कैसे कैसे देना चाहिए, दौड़ लगाना, गोल करना, इन सब की प्रैक्टिस करवाते हैं। आफरीन बोली, सर कहते हैं, तुम यह सोचकर मत खेलो कि तुम लड़कियाँ हो, एक खिलाड़ी की तरह खेलो। अगर कभी छोटी मोटी चोट लगे तो भी खेलते रहो। हम एक दूसरे को सहारा देते हैं, कह देते हैं, चल उठ, कुछ नहीं हुआ। अब हमारा खेल भी बहुत अच्छा हो गया है। सब कहते हैं, हमारा खेल भी लड़कों की team की तरह हो रहा है। पृष्ठ एक सौ अट्ठावन। एक लड़की बोली, हम लड़कों की team के साथ भी खेलते हैं। तब हम चाहते हैं कि लड़के भी हमें खिलाड़ियों की नज़र से देखें। हम लड़कियाँ हैं, इसलिए हमें कोई छूट ना मिले। कभी कभी लड़के हमारे खेल की नकल करते हैं, तब हमें गुस्सा आता है, पर हम उसे एक चैलेंज की तरह लेकर अपनी गलतियाँ सुधारते हैं। अगर लड़के चीटिंग करते हैं तो हम उन्हें डांट भी देते हैं।
चर्चा करो। क्या तुम्हारे इलाके या स्कूल में लड़के और लड़कियाँ अलग-अलग तरह के खेल खेलते हैं? अगर हाँ, तो लड़के क्या खेलते हैं और लड़कियाँ क्या खेलती हैं? तुम क्या सोचते हो कि लड़के लड़कियों के खेल और खेलने के तरीकों में कोई अंतर होता है? तुम्हें क्या लगता है, लड़के लड़कियों के खेलों में अंतर करना चाहिए या नहीं? हमने कहा, अपनी team के बारे में बताओ। एक लड़की बोली, हमारी team बहुत ख़ास है। हमारी team में एकता है। झगड़ा हो जाए तो जल्दी ही सुलझा लेते हैं, जल्दी ही भूल भी जाते हैं। साथ में मिलकर रहना हमने यहाँ सीखा। हमारी team में से कुछ लड़कियों को मुंबई शहर की तरफ से खेलने का मौका मिला। यह मैच शोलापुर में हुआ था। जरीन बोली, जब हम मैच खेलने शोलापुर गए तो उस team की बाकी लड़कियाँ अलग-अलग जगहों से आई थीं। वे हमसे ठीक से बात भी नहीं करती थीं। हमसे जूनियर की तरह बर्ताव करती थीं। हमें बराबर खेलने का मौका भी नहीं देती थीं। हमें बहुत बुरा लगता था। उस team में आपसी सहयोग बिल्कुल भी नहीं था। पृष्ठ एक सौ उनसठ। मैच के दौरान जब मैंने बॉल को team की एक लड़की की तरफ फेंका तो वह ठीक से पकड़ नहीं पाई। फिर मुझे ही डांटने लगी कि मेरी ही गलती है। ऐसी ही गलतफहमी में हम वह मैच हार गए। मगर हमारी अपनी team में ऐसा नहीं होता है। हम एक दूसरे की गलती संभाल लेते हैं। अगर खेल में दूसरे की गलती के कारण गोल ना बना पाएँ तो भी हम चिढ़ते नहीं हैं। सोचते हैं कोई बात नहीं, अगली बार ज़रूर अच्छा करेंगे। एक दूसरे को संभाल लेना ही असली team है, क्योंकि हम एक team के खिलाड़ी हैं। आफरीन बोली, शोलापुर में खेलने के बाद हमें अपनी team की खासियत समझ में आई। हमें पता चला कि हमारा आपसी सहयोग कितना अच्छा है। हम एक दूसरे को समझ लेते हैं, संभाल भी लेते हैं। हर एक खिलाड़ी कितना भी अच्छा हो, अगर team ठीक से साथ मिलकर ना खेले तो हम हार भी सकते हैं। team के लिए हर खिलाड़ी की ताकत और कमज़ोरी को समझना ज़रूरी है। लिखो, क्या तुमने या तुम्हारे किसी दोस्त ने कभी अपने स्कूल, क्लास या मोहल्ले की team में खेला है? किसके साथ? कौन सा खेल? team के लिए खेलना या अपने लिए खेलने में क्या अंतर है? तुम्हें क्या अच्छा लगता है? क्यों? तुम्हारी team अफसाना के शोलापुर वाली team जैसी है या नागपाड़ा की team जैसी? क्यों?
team में रहते हुए भी team के लिए खेलना या सिर्फ़ अपने लिए खेलने में से तुम्हें क्या अच्छा लगता है? क्यों? पृष्ठ 160 हमने कहा, यहाँ तक पहुँचे हो, अब आगे क्या? अफसाना बोली, जब से हम अच्छा खेल रहे हैं, तब से हमें कई जगह जाने के मौके मिल रहे हैं। हम अपने राज्य और शहर के लिए खेले हैं। हमें उम्मीद है कि कड़ी मेहनत करके हम अपने देश के लिए भी खेलेंगे। हाँ, फिर क्रिकेट खिलाड़ियों की तरह हमें भी सब जानेंगे। हम सब चाहते हैं कि हम अच्छा खेलें, अपने इलाके और आगे चलकर अपने देश का नाम आगे बढ़ाएँ। भारत की लड़कियाँ गोल्ड मेडल जीतें, यह करके दिखाएँ। चर्चा करो। अपने स्कूल या इलाके की तरफ़ से तुमने किसी खेल या प्रतियोगिता में कभी हिस्सा लिया है? तब तुम्हें कैसा लगा? क्या तुम खेलने के लिए दूसरी जगह गए थे? कैसी थी वह जगह? तुम्हें दूसरी जगह जाना कैसा लगा? क्या तुमने भारत और दूसरे देशों के बीच कोई मैच देखे हैं? कौन से? पृष्ठ एक सौ इकसठ। हम भारत के क्रिकेट खिलाड़ियों के बारे में जानते हैं, उन्हें चाहते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्या किसी और खेल के भारतीय खिलाड़ियों को भी ऐसे ही सब जानते हैं और चाहते हैं? हाँ या नहीं? तुम्हें इसके बारे में क्या लगता है? जैसे भारत के फुटबॉल या कबड्डी team के खिलाड़ियों को तुम पहचानते हो? हमने पूछा, क्या कुछ और परेशानियाँ आईं? खुशनूर बोली, सच में देखो तो आज जो हम हैं वह हमें आसानी से नहीं मिला। हम लड़कियों को बहुत मेहनत करनी पड़ी, घर वालों को समझाना पड़ा, कभी झगड़ा भी करना पड़ा। यह सब इसलिए क्योंकि आज भी लड़कियों को कम खेलने देते हैं। पहले समय में खेल कूद तो बहुत दूर की बात, कुछ लोग तो लड़कियों को पढ़ाते तक भी नहीं थे। मेरी माँ चाहती थी कि वे भी कुछ खास कर सकें, पर उन्हें कोई मौका नहीं मिला। इसलिए मेरी माँ मुझे पढ़ाई के साथ सभी तरह के कामों में भाग लेने को कहती हैं, फिर वे चाहे खेल हों, तैरना हो या फिर ड्रामा। अफसाना बोली, वैसे आज भी हम सबको खेल ख़त्म होते ही घर पहुँचना पड़ता है। लड़के तो खेल के बाद यहाँ वहाँ घूमकर बातें करके आराम से घर जाएँ तो भी किसी को फ़र्क नहीं पड़ता। मैं खुद स्कूल से घर आने के बाद अपनी मम्मी के साथ दो तीन घरों में साफ सफाई का काम करती हूँ, फिर पढ़ाई करती हूँ। इस सब के बाद ही खेलने जा पाती हूँ।
अपने घर में भी मम्मी की मदद करती हूँ। मेरे भाई को अगर चाय चाहिए और वह खुद बनाए तो माँ कहती हैं तीन तीन बहनें हैं, फिर भी भाई को काम करना पड़ता है। एक लड़की बोली, अब जरीन के छोटे भाई को ही देखो, यह सिर्फ़ पाँच छः साल का है। वह भी बोलता है, मम्मी, तुम दीदी को क्यों भेजती हो? दीदी अच्छी नहीं लगती ग्राउंड में खेलते हुए। अगर उससे पूछो कि तू खुद खेलेगा तो बोलता है हाँ मैं तो लड़का हूँ, खेलूँगा। अफसाना बोली, लेकिन सभी बच्चों के लिए खेलना अच्छा है। कितना फ़ायदा होता है खेलने से। यह हम अब समझे। मैं चाहती हूँ कि मैं बहुत अच्छी खिलाड़ी बनूं, ताकि सब लड़कियाँ और लड़के भी चाहें कि वे मेरे जैसे बने। पृष्ठ एक सौ बासठ। चर्चा करो। लड़कियों को पढ़ाई, खेल या उनकी पसंद के कामों से रोका जाए तो क्या होगा? अगर तुम्हें किसी खेल या ड्रामे में शामिल होने से रोका जाए तो तुम्हें कैसा लगेगा? खेल के क्षेत्र में तुमने किन किन महिला खिलाड़ियों के बारे में सुना है? कौन कौन और किस खेल में है? तुमने खेल के अलावा और किस क्षेत्र में पहचान बनाने वाली महिलाओं के बारे में सुना है? तुम्हें क्या लगता है कि पहचान बनाने वाली महिलाओं के नाम पुरुष या लड़कों के नामों की अपेक्षा कम जाने जाते हैं? ऐसा क्यों? अगर सभी लड़कियों को खेल या ड्रामे का मौका ना दिया जाए तो ऐसी दुनिया तुम्हें कैसी लगेगी? ऐसा ही सभी लड़कों के साथ हो तो तुम्हें कैसा लगेगा? क्या तुम किसी लड़की या महिला को जानते हो जिसके जैसा तुम बनना चाहते हो? फ़िल्म एक्टर और मॉडल को छोड़कर कुछ और सोचो। आफरीन बोली, मैं सिर्फ़ इतना कहना चाहती हूँ कि जब तुम कुछ बनने का सपना देखते हो तो उसे करने की पूरी कोशिश करो। खुशनूर कहती है, अगर यह लगता है कि हमें कुछ बनना है तो इसके लिए पहले खुलकर कहना चाहिए, अपनी इच्छा बतानी चाहिए। अगर यह नहीं किया तो बाद में पछतावा होगा। पृष्ठ एक सौ तिरसठ। हमने कहा, तुम्हारे बारे में अखबार में आया, अब इस किताब में भी तुम्हारे बारे में छपेगा। यह सोचकर तुम्हें कैसा लगता है? आफरीन बोली, यह जानकर बहुत खुशी हुई, अजीब सी खुशी। ऐसा लगता है कि हम और खेलें, अपने इलाके का, देश का नाम आगे बढ़ाएँ। सब लड़कियाँ बोली, हाँ, हमारी भी यही इच्छा है।
कोच सर, इस team की शुरुआत करने वाले और उन्हें खेल सिखाने वाले नूर खान ने बताया, इस इलाके में यह एक ही ग्राउंड है खेलने के लिए। मुंबई की यह जगह बहुत ही भीड़ भाड़ वाली है। वहीं है हमारा छोटा सा maidaan, बच्चू खान प्लेग्राउंड। मुस्तफ़ा खान नाम के एक आदमी हमारे यहाँ रहते थे। उनसे सब बहुत डरते थे, मगर बच्चे उन्हें बेहद चाहते थे, इसलिए उन्हें सब बच्चू खान कहने लगे। तब इस जगह पर आज जैसा ग्राउंड नहीं था। यहीं मिट्टी के maidaan में वे बच्चों को खेल सिखाते। उन बच्चों में हम भी थे। बच्चू खान की लगन से ही हमारे यहाँ के कई लोग आज विदेशों की टीमों के साथ मैच खेलते हैं। हमने भी बच्चू खान की तरह अपने इलाके के बच्चों को तैयार किया। आज हमारी team में कई अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी हैं। कुछ खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार भी मिला है। नूर खान ने बताया, पिछले कुछ सालों से हमने यहाँ की लड़कियों की team भी तैयार की है। हमारी लड़कियाँ महाराष्ट्र के लिए भी खेलती हैं। सभी बहुत मेहनत करती हैं। हमारे लड़के लड़कियाँ अलग अलग तरह के परिवारों से आते हैं। कोई छोटे घर से तो कोई थोड़े बड़े, कोई उर्दू मीडियम से तो कोई अंग्रेज़ी, मगर यहाँ आकर ये सब एक team बनाते हैं। सोचकर लिखो। अखबार की रिपोर्ट में लिखा था, अफसाना deewar फांद चुकी है। लिंग भेद की deewar भी जो इसकी माँ ने खड़ी की है। सोचकर अपने शब्दों में लिखो कि वह कौन सी deewar थी। लिंग भेद का क्या मतलब होगा? हम क्या समझे? तुम क्या सोचते हो, लड़के लड़कियों के खेलों में अंतर करना चाहिए कि नहीं? लिखो। अगर तुम अपनी team के लीडर बनोगे तो अपनी team को तुम कैसे तैयार करोगे? Faand li deewar. अभी आप सुन रहे थे कक्षा पाँच की पाठ्य पुस्तक हमारे Aas Paas का सत्रहवां पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.